हेलो एवरिवन, वेलकम बैक टू दे चैनल, मैं हूँ डाइटीशिन अनिता आज की वीडियो में हम जानेंगे ऐसे पांच वाइट फूट्स के बारे में जिनें आपको अपनी डाइट से हटाना चाहिए क्योंकि ये जो सफेद फूट्स हैं, इसमें कैलोरी बहुत अधिक होती है, काप्स अधिक होते हैं, लेकिन अन्य पोसकत बहुत ही कम होते हैं इसलिए इन सफेद फूट्स के सेवन से दूर रहें तो आईए जानते हैं ये सफेद फूट्स कौन-कौन से हैं सफेद ब्रेट, सफेद ब्रेट को अपनी food table से हटाएं क्योंकि इसमें ना तो fiber होता है और ना ही vitamins और minerals इसमें केवर high calorie और carbs होते हैं जो आपको मोटापा देते हैं white bread की जगह brown bread या multi grain bread का saveन कर सकते हैं whole grain bread में fibers होते हैं और ये खाने में बहुत ही positive होती है और आपके शरीड को fit रखती है इसी तरह सफेद पास्ता भी refined प्रक्रिया से होकर गुजरता है जो शरीड के लिए काफी नुक्षान दायक होता है सफेद पास्ता की जगह आप whole grain पास्ता का यूज कर सकते हैं सफेद चावल वैसे तो नुक्सान दायक नहीं होता लेकिन ये refined प्रक्रिया से गुजरता है जिससे इसमें मौझूद fibers और proteins जैसे पोसक तत्व नश्ट हो जाते हैं इसलिए जो लोग weight loss करना चाहते हैं वो सफेद चावल से दूर रहें वाइट राइस की जगह आप brown rice या दूसरे millets का यूज कर सकते हैं जिसमें complex carbohydrate पाया जाते हैं जिनके calorie value कम होती है सफेद चीनी एक सफेद जहर के समान होता है ये calorie में जादा और portion में zero होता है बहुत अधिक मात्रा में सफेद शक्कर का सेवन करने से type 2 diabetes और हिदय रोग का खत्रा बढ़ जाता है आप चीनी की जगह brown sugar, शहद या coconut sugar का यूज कर सकते हैं इसी तरह सफेद नमक का भी अधिक सेवन हमारे शरीड के लिए बहुत ज़्यादा नुकसान दायक है इससे आपको रिदय रोग, श्ट्रोग, मुटापा और kidney disease का खत्रा बढ़ जाता है इसलिए सीमीत मात्रा में ही सफेद नमक के इस्तिमाल करें आप सफेद नमक की जगए हिमालियन, पिंक सॉल्ट या दूसरी spices का यूज कर सकते हैं ये कुछ पांच सफेद चीजें थी जो हमारे शरीड के लिए नुकसान दायक है सभी सफेद चीजें सरीड के लिए नुकसान दायक नहीं है बलकि वो पोसक तत्तों से भरी हुई होती है जैसे कि फूल गोबी, प्याज, लहसुन, सलगम, मश्रूम इन्हें अपने भोजन में शामिल करें इसके अलावा आप अपने भोजन में सफेद बीन्स, दूद, दही, पनीर, नारियल जैसे सफेद खाद पदार्थों को शामिल कर सकते हैं आई होप ये जानकारी आप लोग के लिए यूजफुल रही हो इसे लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही healthy diet और lifestyle से जुड़ी जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद